हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, टैबलेट स्मार्टफोन योजना से जुड़ी सभी latest update मैं आपको डेली बताता हूँ। और अभी तीन ज़िलों से एक अपडेट निकल कर सामने आ रही है। तो ज़िले कौन-कौन से हैं और टैबलेट स्मार्टफोन से जुड़ी कौन सी अपडेट उन ज़िलों से आई है उसको मैं बताता हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको समझ में आएगा। ओके, और आप किस ज़िले से हैं ये ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखना। तो चलिए मैं बताता हूँ किस ज़िले से कौन सी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। तो पहली जो खबर है ये है बलिया से, बलिया ज़िले से। और यहाँ पर चौंसठ हज़ार छः सौ बीस छात्रों को जनवरी में मिलेगा टैबलेट व स्मार्टफोन। तो जनवरी में यहाँ पर देने की बात कही जा रही है और ये आप पूरा पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पर जो मेन चीज़ है वो आपको बता देता हूँ। देखिए, यहाँ पर 25 दिसंबर को मुफ्त स्मार्टफोन टैबलेट वितरण योजना का शुभारंभ किया गया और ज़िले के 200 छात्राओं ने लखनऊ में टैबलेट स्मार्टफोन प्राप्त किया और इसमें 50 छात्राएं, 150 छात्र शामिल थे। और ज़िले में आपके कुल चौंसठ हज़ार छः सौ बीस छात्रों को मिलना है और इसका वितरण भी जनवरी में करने की बात कही जा रही है। ओके, तो जनवरी में बलिया में स्मार्टफोन टैबलेट मिल सकता है। इसमें छप्पन हज़ार दो सौ छात्र हैं जो कि ग्रेजुएशन से हैं, जैसे first year, second year, third year, ये ग्रेजुएशन वाले हैं। और पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा से संबंधित भी सत्तावन सौ छात्र हैं। तो ये पहली खबर थी। और देखिए, जो टैबलेट मिलेगा वो वरीयता के क्रम पर आधारित होगा, मतलब जो थर्ड ईयर वाले हैं उनको पहले मिलेगा, जो सेकेंड ईयर वाले हैं उनको उनके बाद, और जो फर्स्ट ईयर वाले हैं उनको सबसे बाद में दिया जाएगा। ओके, तो जैसे जैसे टैबलेट मिलता रहेगा शासन की तरफ से वैसे वैसे वितरण किए जाएंगे। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। ओके, अब जिला स्तर पर कॉलेजों में कार्यक्रम आयोजित वितरण करने की योजना बनाई जा रही है। शासन स्तर से जैसे जैसे टैबलेट मिलते जाएंगे वितरण भी होता जाएगा। वरीयता के क्रम में पहले तृतीय वर्ष के विद्यार्थी होंगे, उसके बाद द्वितीय और फिर प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों में टैबलेट स्मार्टफोन का वितरण होगा। इसका अपडेट सभी कॉलेजों को भी मिलता रहेगा। अब चलिए देखते हैं दूसरे ज़िले से। तो ये जो दूसरी खबर है ये गोरखपुर विश्वविद्यालय की है, मतलब गोरखपुर की है, गोरखपुर ज़िले की। और यहाँ पर देखिए 31 दिसंबर तक मिल जाएंगे ज़िले को पच्चीस हज़ार टैबलेट स्मार्टफोन। तो वहाँ के जो नोडल अधिकारी हैं, जैसे प्रत्येक ज़िले में एक नोडल अधिकारी बनाए गए हैं जो टैबलेट स्मार्टफोन का पूरा कामकाज देखते हैं। तो नोडल अफसर के मुताबिक ज़िले में अब तक चौरासी हज़ार विद्यार्थियों का पंजीकरण हो चुका है, मतलब चौरासी हज़ार का रजिस्ट्रेशन हुआ है। इनमें से चौहत्तर हज़ार का सत्यापन भी हो चुका है, मतलब चौहत्तर हज़ार का वेरिफिकेशन भी हो चुका है। और विश्वविद्यालय समेत सभी डिग्री कॉलेज, आईटीआई, पॉलिटेक्निक के विद्यार्थियों को टैबलेट व स्मार्टफोन मिलेंगे। बताया कि 31 दिसंबर तक जिले को करीब पच्चीस हज़ार टैबलेट स्मार्टफोन उपलब्ध करा दिए जाएंगे। इन्हें रखने के लिए गोरखपुर विश्वविद्यालय और गुरु गोरख गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय में स्टोर रूम बनाया गया है। तो ये दूसरी खबर है गोरखपुर, यानी 31 दिसंबर तक यहाँ पर स्मार्टफोन टैबलेट आ जाएंगे, फिर दो चार दिन में इसका वितरण भी शुरू हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं तीसरी खबर कहाँ की है। तो तीसरी बड़ी अपडेट है आजमगढ़ ज़िले से, और आजमगढ़ ज़िले में सत्तासी हज़ार से अधिक छात्र छात्राओं को मिलेगा टैबलेट स्मार्टफोन। तो चलिए मैं बता देता हूँ यहाँ पर जो मेन पॉइंट है वो देखिए यहाँ पर क्या बताया। अपर जिलाधिकारी प्रशासन अनिल कुमार मिश्रा ने बताया कि कॉलेजों में टैबलेट स्मार्टफोन वितरित किए जाएंगे और वितरण कार्यक्रम में जनप्रतिनिधि भी शामिल हो सकेंगे। मतलब जनप्रतिनिधि यानी कि जो आपके नेता विधायक हैं, वहाँ के सांसद, वो भी आपको वितरित करेंगे टैबलेट स्मार्टफोन। और यदि सूचना लागू हो गई तो कॉलेज प्रशासन ही छात्रों में वितरण कराए, हमारी निगरानी में स्मार्टफोन टैबलेट वितरण किए जाएंगे। मतलब अगर आ, सूचना मतलब जो डिमांड ये किए हैं कि भाई जहाँ जहाँ कॉलेज है, जहाँ जहाँ बटना है वो कॉलेज में ही बटे, ऐसा नहीं कि कोई विधायक नेता आकर के बांट दे एक ही जगह पर, सारे कॉलेज इंस्टीट्यूशन में अलग अलग बटे, अपना अपना सभी लोग बांटे। तो अगर ऐसा हो जाता तो ये मेरे ख्याल से सही रहेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसी माह इसका वितरण भी हो जाएगा। ओके, जनवरी में, यानी आने वाले जनवरी में इसका वितरण भी शुरू हो जाएगा। तो देखिए तीन ज़िलों से अभी अपडेट निकल कर आई है सामने, और जैसे जैसे ज़िलों से अपडेट निकलती रहेगी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाँच बजे आप सभी को लाइव आना है। ओके, आज पाँच बजे लाइव आना है, वहाँ पर अपने सारे डाउट आप पूछ सकते हैं।